यह हमारा घर नहीं है कोई कहे कि भारती मेरा घर है कोई कहे कि फला जाती में मैंने जनू लिया यही में इसी जाती का हूँ यह कोई कहे कि मैं इस परती का वासी हूँ यह सब भ्रम है मुरुखता है यह मुसाफिर खाना है हम राहागीर है राहा में रुख गए है विश्वराम लेने के लिए फिर आगे चले जाना है कर्मों के अमसार जाना पड़ता है लिए है यह मुसाफिर खाना जो आया सोई गया जो भी आया राजा हो गए, रंक हो गए बड़े-बड़े मिनिश्टर गए राजा गए, रंक गए सेठ गए, साहुकार गए चोर गए, डाकू गए कोई बचा है या कोई नहीं बचा प्रत्वी माता कहती है समराट को कि अरे समराट आज तो बड़े एहंकार के साथ कहता है कि मैं भूपती हूँ ये चक्रवर्ती समराट ये जूटा एहंकार ट्याग दे तुछ से पहले करोरों और समराटों ने ये ही कहा था कि मैं भूपती हूँ मैं चक्रवर्ती समराट हूँ आज उनका नामों निशान नहीं मिलता कोई बता नहीं सकता यूँ कहां गए हावा में गए कि जमीन में गए या आस्मान में गए कहां गए या कीट पतंगों में गए कीडे मकडों में गए कुटे बिल्लियों में गए या गदे गोडों में गए कहां चले गए कोई बता नहीं सकता है यह राजन आज तो इतने एंकार से बोलता है कि मैं भूपती हूँ मैं चाहूंगा वह होगा मैं ऐसा करूंगा कौन बगवान कैसा बगवान किसकी सेवा किसका नाम जब करूँ कि किसका नाम लेता है तू मैं भगवान हूँ मेरा नाम लिया कर सुबह श्याम और सब राक्षस बच्चों को भी यही सिखा दे कि हिरना कश्चपू भगवान है मेरे नाम की माला जब कर यह माला ले अखिर नतीजा क्या हुआ इरना कश्चपू मारा गया नरसिंग भगवान के हातों से प्रलाद महाराज ने इरना कश्चपू ने तो मूर्ती बना रखिते अपनी सुन्दर साथ फिट की सोने की मूर्ती रत्न जड़ित हारों के साथ मुक्तों के साथ असुरों का राजा था कि प्रलाद महाराज को पकड़ के ले गया मंदिर में कि यह देख इरना कश्चपू मेरी मूर्ती तेरे पिता की मूर्ती सभी असुर बालकों को समझा दे कि मेरे पिता ही इश्वर हैं तुम मत बोल राम कृष्ण नारायन गोविंद धे कृष्ण अरे कृष्ण अरे कृष्ण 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 अरी अरे हरे राम अरे राम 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 मत बोल बोलों ओम नम अरिक कश्पू नमा पिता जी आप यदि भगवाने तो यह लो यह पौधे से मैंने इस फूल को अलग कर दिया है तोड करके आप करपा है इस फूल को वापिस लगा दीजिए मैं मालूँगा कि आप भगवाने क्या बाते करता है बेव कोफो की तरह तूटा हुआ फूल कैसे वापिस डाली में लग सकता है पिता जी फिर आप भगवान नहीं है और भगवाने देखो कितनी सुंदर सुष्टी की रचना की है कितने असेंग के फूल किलाए है आप एक भी फूल किला सकते है मैं मालूँगा कि आप भगवाने मूर्ख है तो प्रलाद तो ये इरना का श्यकू समाज में आधिक बढ़ गए है भगवान के समी पाना चाहिए भगवान का भजन करना चाहिए भगवान की सेवा करनी चाहिए इसलिए में हमको सुख, शील, संतोस, आनंद मिल सकता है और कोई मार्ग नहीं है हरे रिनाम, हरे रिनाम हरे रिनाम एव केवल केवल हरी का नाम मार्ग है उस परमानंद को प्राप्त करनेगा, दूसरा मार्ग नहीं है, आइस्क्रिम में नहीं है, आनंद, कारों में नहीं है, मुझे कोई कभी मंदिर में होता हूँ, कभी बोलता है, कि स्वामी जी आ जाओ आपको छोड़ दू, मैं बोलता हूँ, मेरे पास ट्रेन फास है, चला जाओंगा मैं, मैं तो मंतली फास निकाल लेता हूँ, और इतनी दूर मेरा घर है, कहां जाओगे आप, बोलो स्वामी जी आपको घर तक छोड़ूँगा, आप पहले घर छोड़ूँगा, फिर आगे जाओँगा, नहीं, मैं तो क्षमा ही मांग लेता हूँ, कि मुझे तो पता नहीं, भगवान ने कुछ ऐसा, anyway, मेरा जियोन पी सन्या सीका है, मुझे तो पाओंपे चलना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जिसको कार में चलना चलना लगता है, कार कोई बादा थोड़ी है भगवान से मिलने के लिए, या आपका धन दौलत बादा नहीं है भगवान से मिलने के लिए, या आपके महल मकान, रिष्टेदार ये बादक नहीं है भगवान से मिलने के लिए, या आपका ग्रस्ती जीवन बादग नहीं है भगवान से मिलने के लिए आप जहाँ हैं जिस रूप में राजा हैं तो और प्रजा हैं तो जिस रूप में भी हैं जिस वेश में भी हैं जिस देश में भी हैं आप भगवान से मिल सकते हैं मिलने की तैयारी कर सकते हैं उस आनंद को लूटने के लिए आगे कदम भड़ा सकते हैं भगवान की सेवा में उतार हो सकते हैं ततपर हो सकते हैं लग सकते हैं चब चाहें जिस हालत में चाहें उसी हालत में यद करो उस यद असनासी जो कुछ करते हो खाते हो पीते हो सब उसकी स्मृत्य में करो उस भगवान को सामने रखके करो सब कर्म करो तो आप उनकी शर्ण में आ जाओगे दूस कर्म करने वाला नहीं आ सकता भक्त बनी नहीं सकता ओ लाख दिखाने के लिए दान पात्र पर अपना नाम लिखा है दानियों में लिए भगवान की शर्ण में नहीं आ सकता है जो अपना नाम चाहता है वो भगवान को कैसे पा सकता है दूस कर्म करने वाला भी नहीं आ सकता भगवान को पाने के लिए शुद्ध सरल इरदे चाहिए और उनकी शर्ण चाहिए कि प्रभू मैं आपकी शर्ण में हूँ मैं शुद्धता से जीवन जीता हूँ शुद्धता से परिवार को पालता हूँ शुद्धता से फैक्ट्री इंडस्ट्री चलाता हूँ आप मेरे उपर कृपा लोग बने रहना आप मेरे मेरी पर्युआर की रक्षा करना और कभी आपकी विशेश कृपा हो तो मुझे दर्शन देना ऐसी अभिलाशा है रक्र के जो अपने कर्म में आरूड होता है जिस कर्म के फल को सत कर्मों में लगाता है सची प्रभू की सेवा है जोटी प्रभू की सेवा नहीं है जोट कर्मों में लगाया गया परिश्रम, धन, दिमाग, ज्यान भगवान की सेवा में नहीं लगता सत कर्मों में लगाया गया भगवान को सामने रख करके वो सब भगवान की सेवा है चत्र विदा भजनत इमाम जना सुकृतन और जुना आर्तो जिग्यासुर अर्थार्ती ज्ञानी चे भरतर सभा तेसाम ज्ञानी नित्युक्त एक भक्तीर विशिश्चते बहुत प्रिया है जो सदे उनकी सिवा में लग गया है ये जान करके कि मैं उनकी मैं उनका आँश हूँ वो मेरे पिता है मेरे बीच पिता है मेरे असली पिता है आपका असली घर वो वेकुंट है वो इटर्निटी है वो बिन्नावन धाम जो वेकुंट का स्रेष्ट इस्सा स्रेष्ट धाम भगवान स्री कृष्ण का धाम है वो आपका ओरिजिनल घर है क्योंकि आप वहां से ही अलग हुए हैं भगवान से भगवान के शरीर से ही अलग हुए हैं आप उनके अंश हैं आप जैसे किरणे असेंक किरणे सूरिय से अलग होती है और जमीन को टच करती है नरक को भी टच करती है अच्छे बुरे सब को इसपर्श करती है लिए वो भूलती नहीं कि सूरिय हमार स्रोत है ऐसी भगवान की भगत कभी भूलते नहीं कि भगवान हमारा स्रोत है वह हमारा कारण का कारण है वह हमारा पिता है भगवान ने स्वें कहा है या एहम बीज प्रदा है प्रता मैं सभी का बीज प्रदाता हूं बीज पिता हूं इस सम्मेरी संतान है ने भूल गए मुझे बटक रहे हैं संसार में चित्डे पहन के काच के टुकडे बीन रहे हैं कहने की शब्द अच्छे अच्छे रखे हैं टाई है सूट है बूट है संत कहरा कि ये चित्डे पहन के ये काच के टुकडे क्यों बीन रहे हो उस प्रभू को भूल के प्रभू को भूल करके कुछ भी करो वो सब काच के टुकडे हैं प्रभू को अपने सामने रख करके जो छोटा सा भी करोगे ये बड़े से बड़ा भी करोगे वो सब प्रभू की सेवा है जैसे पत्नी अपने रूठे हुए पत्य को मनाने के लिए क्या करती है एक गिलास दूद बना लेगी कहेगी दूद तो पीली चीए नहीं भी ना दूद को गिलास को रख देगी एक तरफ को फिर धीरे से दबे पाउं पैरों की तरफ जाएगी और पती अगर खाट पर सो रहा होगा लेटा होगा तो चर्णों की तरफ नीचे बैढ़ जाएक जमीन में और पाउं को हाथ लगाएगी दबाने लगेगी लगती है ना ऐसा देखा गया है पती फिगल जाता है प्रसंद हो जाता है कि चलो जाने में पाउं दबा रहे हैं इस परमीश्वर को प्रसंद करने के लिए हमको कुछ करना पड़ेगा चाहिए दूद गरम करो या चलन दबाओ या कोई पुष्प उनको अरपन करो कि लिए प्रभु में आपके लिए एक फूल लाया हूं कुछ सेवा करनी पड़ेगी सेवा से सर्द्धा प्रगट होती है सर्द्धा का सर्द्धा प्रेम का फाउंडेशन है भक्ति का फाउंडेशन है नीम का पत्थर है और यह नीम का पत्थर मिलता है सेवा से जितनी सेवा करोगे उतनी सर्द्धा प्रगट होगी और जितनी सर पूचे सिखर पर जाएगी जो प्रभू से मिलाए गया अन्य अभिलास आश्युन्यम ज्ञान करमादी अनावृत्म अभी यहां पर शुद्ध भक्ती और वहान के शुद्ध भक्त का चरित्र दिया इस इसलोक में यह इसलोक की लिया गया है भक्ती रसमर सिंदू से जो रूख को स्वामी जी महराज चैतन महाप्रोजी के चर्णों में बैठने वाले उनके शिश्ष, प्रियाशिश, छैग को Fußवामी जो चैतन महाप्रोजी के चर्णों में बैठते थे बगवान के शुद्ध भक्तों में रूप-Sanatan, रवनाद्धास, रवनादभठ, गोपालभठ ये छय गोसवामी बृंदावन में महान बगवान की भक्ती करते थे उनमें से रूप-गोसवामी जी ने बगवान का सभी इण शयोने बगवान का साक्षात कार किया दर्शन किये रोग बोस्वमीजी ने अपनी एक शास्त्र लिखा भक्ति रसामर सिंदु उसमें उस शुद्ध वक्त की परिवाशा दे रहे हैं शुद्ध वक्त की परिवाशा देने कादिकार उन्हीं को है जो शुद्ध तापे पहुंश गए हैं और अनभग किया है अन्य अभिलाशा शुन्यम ज्ञान कर्मादी अनावर्तम भक्ती शुद्ध वक्त की कोई प्रकार की अभिलाशा संसार में नहीं रहती संसार को भूग ने की संसार को ग्रहन करता है भगवान की सेवा में लगाने के लिए संसारिक पदार्तों को स्विकार करता है भगवान की सेवाम लगाने के लिए अपनी इंद्रियत्रप्ति के लिए नहीं सोना भी कोई उसको अर्पन करता है तो स्विकार करता है भगवान की सेवाम के लिए भगवान की मुख्ट बनाने के लिए बंसी बनाने के लिए मंदिर बनाने के लिए सत्संग भवन बनाने के लिए संत निवास बनाने के लिए यग लुटाने के लिए अन्छेत्र चलाने के लिए ज्यान बाटने के लिए गीता भागवत छपाने के लिए उस संसार की प्रतेग वस्तु भगवान की स्याम लगा देता है जो जो प्रभु को स्विकार हैं उन वस्तु लेकिन उसके कोई अबलाशन नहीं रहती अपनी इंद्रिय त्रप्ति के लिए किसी वस्तु को यहां तो भी भोजन भी भगवान की सेवा के लिए करता है भगवान का भोग लगाया हुआ परशाद खाता है जिसे शरीर में शक्ती रहे और मैं भगवान की सेवा करूँ इस भावना से वस्तु पहनता है स्वच वस्तु पहनता है बहगवान का नाम उब्दिश करने के लिए सत्संग करने के लिए समाज के सामने जाने के लिए अन्य अभिलाशा शुन्नम उसकी और किसी प्रकार की अभिलाशा नहीं होती केवल परमात्मा को प्रसंद करने की अभिलाशा के अलावा ये शिद्वक्त के लक्षन है अन्या विलाशा शुन्नम ज्ञान कर्मादी अनावर्तम अनकूलश कृष्णानु सीलनम भक्तीर उत्तमा जो जब ववायन स्रीकृष्ण की प्रसनता के अनकूल होती है उनुन सेवाओं को करता है उनुन कर्मों को करता है संसारिक कर्म नहीं जिन कर्मों की फल से इंद्रियत्रप्ती मिले फ्यूर्टिव एक्टिविटीज नहीं करता जिस कर्म को करने के लिए फल मिले उससे इंद्रियत्रप्ती करो ऐसे कर्म नहीं करता ग्यान ग्यान पाइंडित जिसको कहा है जिस ग्यान को प्राप्त करके और तर्क भी तर्क करना पड़ता है दूसरे से कि मैं ज़्यादा ग्यानी हूँ ऐसे ग्यान उस भक्त के अंदर नहीं होते कि मैं छह शास्त्रों का ग्याता हूँ मैं आचारिय किया है मैं संस्कृत इस्कृत इस्कृत हूं मैं बड़े खुलका हूँ ऐसे ग्यान वो ग्रहन नहीं करता जिससे तर्क पैदा हो नहीं ऐसे ग्यान जिससे एहंकार पैदा हो वो नहीं ग्रहन करता हूँ ग्यानियों में बहुत हैंकार होता है जिन को कुछ ग्यान होजा है संस्कर्थ पड़ जाए in आचा्री कर ले शास्त्री ये कर ले बड़ा एहम पैदा हो जाता है उंचे कुल में जनम ले ले ब्रामन के अंदर अक्सर क्यों इतना एहम होता है क्योंकि उभ्राह्मन घर में चनम लिया है दूसरे वो संस्क्रित भी पड़ा है शास्त्रों का ग्याता है सट कर्मों में निपुण है मंत्र तंत्रों का माश्च्ट रहे है बढ़ा एंकार की पूझी डोता है वेचारा शर पर डाल की एंकार का बजन डोता है शाष्ट्र कहते हैं कि सट कर्म निपणो विप्रो मंतर तंतर विशारदा एलेश्णो गुरू निशाद वेश्णवाह स्वपचो गुरू यदि भारी विद्वान ब्राह्मन भी हो और वो भगवान का भक्त नहीं हो तो उसे गुरु नहीं बनाना वो गुरु बनने का अधिकारी नहीं है और यदि कोई नीच कुल में भी स्वपच यानि चांडाल कुट्टे को मार के खाने वाली जात यह कोई नीच कुल में भी जन्म लिया हो और वो भगवान की भक्ति में है भगवान का भक्त है विश्णू का उपासक है उसे गुरु बना लेना सट कर्म निपनो विप्रो मंत्र तंतर विशार दाहा एवश्णाओ गुरुन शाद वश्णवाः स्वप्च्यो गुरु भगवान ऐसा नी की संस्कृत बोलोगे तभी प्रसंद होंगे या हिंदी बोलोगे भारतिय बाशा तभी प्रसंद होंगे या हिब्रु में बात करोगे तभी उनको सुनाई देगा समझेंगे नहीं भगवान तो ये अनम्त ब्रह्मांडों में अनम्त भाशा हैं किसी भी भाशा को समझते हैं असली भासा तो आपके भाव की है विर्दे के अंदर कैसे भाव हैं वो भाशा वगवान समझते हैं भाशाओं को समझनी कि उनको आफशकत नहीं आपके भाव समझत भाव ही उनको स्विकार होते हैं किस भाव से आप क्या मांग रहे हैं क्या चा रहे हैं वो समझ जाते हैं कुत्ता की भाशा है लिए कुत्ता तो अपनी विशेश भाशा रखता है या पूछ हिला देगा या आख इदर से उदर करेगा या कान उचा नीचा करेगा या मूँ खोलेगा या बंद करेगा ऐसी भाषा सभी के पास है, सभी प्राणी मात्र के पास, भाषा मुझे नहीं बोलिया है, तब भी काम चल जाता है, प्रते एक बात आप बिना बोले समझा सकते हैं एक दूसरे, और बड़ी हिर्दय आता से, ऐसा कुछ नहीं है, चर्च के अंदर बच्चे अलाव नहीं हैं, जब फादर बाइबल पढ़ते हैं, कुछ प्रवच्छन करते हैं, डिश्टर्ब ना हो, इसलिए बच्चे अलाव नहीं हैं, लेकिन जीसस, जब छोटी उमर में थे, आठ वर्श के आउस्था में, वो कैसे भी लुक छुपके और बैंचों के नीचे जाके बैठ गए, सुनने के लिए, कि फादर प्रिष्ट क्या बोलते हैं, मैं भी तो सुनू, तो भगवान के बारे में, भगवान की कीर्थी का गान, ग्लॉरिफिकेशन, बाइबल में जो जो लिखी हैं, हमारे भगवान ऐसे हैं, वो बोल रहे थे, भगवान का ये अनम्त ब्रह्मान सरश्टी है, भगवान पालते पोस्ते हैं, तो आकिर जीसस के मुह से, ये महिमा का गान सुनके, महिमा सुनकर के, और उन्होंने, जीसस ने, आठ वर्स के बालक ने, एक विश्ल बजा दि, सीटी बजा दि, सीटी बजाए तो फादर और सब चौकन ने हो गए, कौन है ये बालक, किदर है ये, इसको लाओ मेरे सामनी, क्यों आने दिया इसको अंदर, सीटी बजाना अपराद है चर्च में, जीसस ने बोला कि, फादर, क्या आपके भगवान केवल हिब्रू ही समझते हैं, लेकिन मेरे भगवान तो मेरी सीटी को भी समझते हैं, मैंने तो आनंद मगन होके, उनके महिमा का गान सुनके, उनको लाख लाख धन्वाद दिया, और उस धन्वाद में सीटी निकल गई, कि आहा, तो सीटी, मेरी सीटी को भी भगवान ने स्विकार करी, मेरी सीटी को भी वो समझ गए, मेरी विश्ल को भी वो समझ गए, ये मे आप बोले या ने बोले इससे कोई लेकिन संस्कृत पढ़ जाया कोई आदमी थोड़ा बहुत तो बड़ा एंकार पैदा हो जाता है और कोई संस्कृत का इस लोग उसके सामने बोल दे तो उसमें दस तरह से तरटी भी निकाल देते हैं कि तो वो बोलना ही नहीं आता है ये तरज थोड़ी है और फिर वो बिंदी कहा लगाई है तो इसलिए ग्यानी पुरस्तों ने कहा है राम कृष्ण परमंस कहा करते थे कि गुठलीयों को पैठ देना और आम को चूस लेना गुठली में कुछ नहीं रखा है गुठली को कोई खाता भी नीए फैंक देते हैं इस सब व्यर्त बात हैं तो इस ज्ञान और कर्म से है रिक्तो नहीं जाईये भक्ति संसारी कर्म भक्ति में नहीं होते हैं बगवान की से शरण में रहोगे और शरण में रहके भजन करते हुए जो भी कर्म करोगे भगवान की सेवा ही होगी उस कर्म का फल भगवान की सेवा में अरपन करना सत्कर्मों में लगाना भगवान सर्वत्र है उनको सर्वत्र देखते हुए सेवा करना जहाँ जब जैसा आउसर मिल जा है ये भगवान की सेवा है जो ऐसा आप जानने लगे हुए तो भिकारी को भी कभी पैसा दोगे तो ये समझके ही देना ये भिकारी नहीं, ये साक्षात मेरा भरवान ही है, इसके इरदय में बैठे हुए, ये मेरे भगवान है, इसको पैसे की जरुत है, मैं इसको एक डालर देता हूँ, एक डो बनाना, लो प्रभू, आप बनाना खाओगे, लेजिए, और लेले तो धन्वाद और दीजिए, कि धन्वाद आपको, मेरी सेवा आपने स्विकारी, तो आपने भिकारी को नहीं, परमात्मा को ही दिया, परमात्मा ने स्विकार किया, आपका, इस वहाव से आप, आपके रिष्टेदारों को, परिवार को, देश्वासियों को, गाओंवालों को, जहां जैसा, दुख्यों क सुख्यों को जैसी भावना से सेवा कर सकते उस घवान को घवान की और जाने के लिए जो हैलफुल और मदद आपकी हैलफ करें मदद करें और उनको भी लाब मिले भगवान को जानने का उनके भी कान में भगवान का एक नाम बोलिए कि जैगोविन्द हरे कुष्ण जैगोपाल अन्य विलाशाशुन्यम ज्यान कर्म अनावर्तम अनको लश्य कर्शनानु सीलनम भगतीर उत्तमा तो जो भगवान की सेवा के अनकोल हो वो ही कर्म किजिए कत्र खाने भगवान की सेवा के लिए अनकोल नहीं है भगवान की स्रश्टी को काट देना बिगार देना बरबाद कर देना ये भगवान की सेवा नहीं है ये तो अपोजिट हो गई ये तो विपरित दिशा में जाने लग गए शराब पीना तो भगवान की सेवा नहीं है या पिलाना है भगवान तो शराब नहीं पीते हैं किसको पिलाओगी कैसे सेवा करोगे फिर भगवान की शराब से सेवा नहीं हो अनकूल अश्य जल है दूद है फल है फूल है तुलसी पत्ते हैं इनसे भवान की सेवा कीजिए धन है मन है जन है इनको सेवा में लगाई है शराब को नहीं यह अपराद कारियों को दूर कीजिए वो कारी कीजिए जो भगवान की भगवान के मिलन में सायक हो जो भगवान को प्रसंद करने में अनकूल हो अनकूल अश्य क्रशनानु शीलनम जो क्रशन को प्रसंद करने में अनकूल हो ऐसे अबिलाशा हो ऐसे कर्म हो ऐसे विचार हो ऐसे ब्यावार हो, ऐसा लेंदेन हो, ऐसा क्रे विक्रे हो, ऐसा घर हो, जो बगवान की भक्ती के अनुकूल हो, बगवान को प्रस्तन करता हो.